श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव शंभु। महादेव जी पर अगर आप जल चढ़ाने जा रहे हैं तो पहले जलाधारी को आप अच्छी तरह से साफ कर लीजिए। शिवलिंग पर अगर आप जल चढ़ाते हैं तो जो भी वस्तुएं आप फूल, पत्र आदि इत्यादि जो रखी हुई हैं तो उनको आप पहले हटा लीजिए। उसके जलाधारी को अच्छी तरह से आप साफ करिए, उसके बाद आप जल चढ़ाइए। क्योंकि कहते हैं अगर हम जलाधारी को साफ करते हैं, शिवलिंग को साफ करते हैं तो हमारी जो बदकिस्मती होती है वो मिट जाती है। हमारी जो दुखों का, जो दुख और संकट जो हमारे तकदीर में लिखे होते हैं वो हट जाते हैं और हमारे ऊपर जो मुसीबतें आने वाली होती हैं वो कट जाती हैं। तो हमारे अपनी सुख के समृद्धि के लिए हमें ऐसा करना है। तो आप भी इस तरह से शिवलिंग को साफ करके जल अर्पित करिए। भक्त सब आते हैं और अपने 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 दुखों का निवारण करने के लिए महादेव जी पर, शिवलिंग पर तमाम वस्तुएं आदि चढ़ाते हैं। तो खाद्य पदार्थ भी चढ़ाते हैं, कुछ वस्तुएं भी ऐसी चढ़ाते हैं जो रोग मुक्ति के लिए, कष्ट निवारण के लिए, सुख समृद्धि के लिए होती हैं। तो दोस्तों, मैं यही बात कहना चाहूँगी कि आप जब शिवलिंग पर आप उपाय करते हैं तो उन उपायों के साथ आपको बाबा का भी, महादेव जी का भी ध्यान रखना है, शिवलिंग का भी आपको ध्यान रखना है कि आप अपने लिए अगर कोई वस्तुएं कुछ चढ़ा रहे हैं तो बाबा को, शिवलिंग को आपको साफ करना है, उनको ऐसा गंदा करके आपको नहीं वापस जाना है। आप उपाय करिए, रोग मुक्ति के उपाय करिए, कष्ट निवारण का करिए, धन संपदा का उपाय करिए, लेकिन आपको जलाधारी को साफ करना है, शिवलिंग को आपको साफ करके जाना है। पहले तो आप उपाय कर लीजिए, जो भी वस्तुएं आपको चढ़ानी है तो आप चढ़ा लीजिए, लेकिन बाद में आपको स्वच्छ जल से बाबा को अभिषेक करके साफ करके शिवलिंग, तब आपको वापस अपने घर जाना है। मैंने देखा है कि कुछ लोग आते हैं, जैसे दूध चढ़ा दिया, पंचामृत भी चढ़ा दिया, गुड़ इत्यादि, शहद चढ़ा दिया, मीठा भी, मीठा पदार्थ भी चढ़ा देते हैं, बर्फी, मेवा, मिष्ठान भी चढ़ा देते हैं, चीनी चढ़ा देते हैं, लेकिन उसके बाद आप तो चढ़ा के चले गए, लेकिन कभी आपने सोचा है कि बाबा पे क्या बीतती है? बाबा के ऊपर आपने इतना सब कुछ चढ़ा दिया, इतना भार कर दिया, उसके बाद जो चींटी हैं, मक्खियां हैं, मधुमक्खी हैं, चींटे हैं, वो चिपकते हैं। तो आप अगर आपको एक चींटी काट ले, अगर एक चढ़ जाती है तो आप उसको हटाते हैं ना, कितनी तकलीफ होती है, घिन लगती है, कितना गंदा लगता है, हैं? तो वैसे महादेव भी तो हैं, महादेव हमें सब कुछ देते हैं। जब वो भगवान हमें सारी सुख समृद्धि दे रहे हैं, हमारे दुखों का अंत कर रहे हैं, देवों के देव महादेव हैं, तो आप ऐसे कैसे छोड़ के चले आ सकते हैं? कोई भी खाद्य पदार्थ आपको चढ़ाना है, आपको पहली चीज़ तो ये है कि आपको फल इत्यादि खाने पीने की वस्तुएं आपको शिवलिंग पर नहीं चढ़ानी है। आपको भावपूर्व भावपूर्व आपको बाबा को समर्पित करना है और टच करके, हल्का सा जलाधारी पर टच करके आपको नीचे जलाधारी के शिवलिंग के नीचे आपको खाने पीने की वस्तुएं रखनी है।
क्योंकि गुरुजी श्री प्रदीप मिश्रा जी यही बताते हैं कि अगर आप जो है कोई भी वस्तु शिवलिंग पर अगर चढ़ी छोड़ देते हैं तो इससे जो है आपके ऊपर बोझ बढ़ता है। पहले तो महादेव जी के ऊपर आपने एक बोझ बढ़ा दिया कि उनके ऊपर इतना सब आपने थोप दिया, रख दिया, वज़न कर दिया है। अब आपके ऊपर, सर के ऊपर कोई भी वस्तु कोई रख देगा तो आपको कैसा लगेगा? तो ऐसे महादेव जी का भी आप ध्यान रखिए। मेरी एक विनती है, निवेदन है हाथ जोड़ के, आप लोग इस चीज़ का कृपया ध्यान रखिए। अगर बाबा पे कोई वस्तु आपको चढ़ाने का या खिलाने का कोई आपको आप कर रहे हैं, वस्तु चढ़ा रहे हैं, तो आप जलाधारी के नीचे फर्श पर रखिए। और दूध अगर आप चढ़ाते हैं तो दूध चढ़ाने के बाद साफ जल से आपको फिर से स्नान कराना है। चीनी है, शहद है, गुड़ है, मीठा मिष्ठान है, आपको शिवलिंग पे चिपकाना नहीं है। भावपूर्ण आपको समर्पित करना है और अलग नीचे रख देना है।
अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके ऊपर कष्टों का और दुखों का भार नहीं आएगा।
अगर आप ऐसा करेंगे तो आप
श्री गुरु जी प्रदीप मिश्रा जी यही बताते हैं कि हम अगर जलाधारी पर शिवलिंग पर अगर कोई भी खाने पीने की वस्तु चढ़ाते हैं, फल इत्यादि रखते हैं, तो हमारे ऊपर कष्टों का बोझ बढ़ता।
कष्टों का बोझ बढ़ता है।
तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए, हमें शिवलिंग साफ रखना है, स्वच्छ रखना है और स्वच्छ जल से स्नान बाबा को कराना कहते हैं। एक लोटा जल सारी समस्या का हल। बाबा बहुत ही भोले हैं, वो देवों को देव महादेव हैं। एक लोटा जल से ही वो खुश हो जाते हैं।